खगोली घटनाओं में दिल्चस्पी रखने वालों के लिए 2 अक्टूबर का दिन बेहत खास है। सूर्य की प्रित्वी परिक्रमा करती है। सूर्य का बिम्प कुछ समय के लिए पूरी तरह से ढख जाता है। इस प्रक्रिया को ही सूर्य ग्रहन लगना कहा जाता है। इसका गुली घटना के दौरान जजिस्थान पर परचाई पड़ती है। अहां पर आस्मान में सूर्य आधा या पूरा हिस्सा धका दिखेगा। दो अक्टूबर को लगने वाला साल 2024 का आखरी सूर्य ग्रहन वल्याकार होगा। इस सूर्य ग्रहन के दौरान धर्ती से चांद दूर होता है। इसकी वज़े से ये सूर्य की पूरी तरह नहीं ढख पाता है। इससे आस्मान में आग का गोला नजर आता है। विज्यानिकों के मताबिक जब सूर्य चंद्रमा और प्रित्वी एक सीधी रेखा में आते हैं तो सूर्य ग्रहन लगता है। इस सूर्य को पूरी तरह धकता नजर आता है। लेकिन जब ये धर्ती से दूर होता है तो छोटे आकार की वज़े सूर्य के बीच के हिस्से को ही धक पाता है। सूर्य का बाकी किनारा नजर आता है जो आस्मान में आग का छला बनाता है। पून सूरे ग्रहन की तरह ही वल्याकार ग्रहन भी चार चड़नों में लगेगा अमेरिका के स्थानी समय के मुताबिक 11.42 मिनिट पर सुभे आंशिक ग्रहन की शुरुआत होगी जब चंद्रमा सूरे के सामने से गुज़ते का इसके बाद 12.50 मिनट पर दोपेहर में वल्याकार सूरे ग्रहन दक्षनी प्रशान महासागर में शुरू होगा शाम 4.49 मिनट पर और इसके बाद ही दक्षनी अटलांटिक महासागर में ग्रहन खत्म हो जाएगा साल का दूसरा सूरिग रहन भी भारत में नहीं दिखेगा ये वल्याकार सूरिग रहन दक्षिनी अमेरिका महाधुईप और प्रिशान महसार में नजर आएगा अर्जेंटीना और चिली के कुछ हिस्सों में भी सूरिग रहन नजर आ सकता है महादूइब के बागी हिस्सों में ये आंशिक रूप से नजर आएगा